हेलो एवरीवन, हम फरवरी 2022 के rajasthan sujas के अंक को डिस्कस कर रहे हैं। इस अंक में कुछ बेसिक फैक्ट्स दिए हुए हैं और कुछ करंट इश्यूज हैं। दोनों को हम कंबाइंड फॉर्म में डिस्कस करेंगे जो हमारे हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले संपादकीय पेज पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि इस अंक में किसके बारे में बताया हुआ है। सबसे पहले जो संपादक हैं उन्होंने वसंत ऋतु के बारे में यहाँ पर बोल रखा है कि ऋतुराज वसंत जो है उस समय प्रकृति जो है वो नव रूप को धारण कर लेती है। उसी तरीके से हमारा जो मानव जीवन है वो भी नए विचारों का प्रस्फुटन, पल्लवन और संचरण का भी अवसर होता है ऋतुराज वसंत में। इसके अलावा ये जो अंक है rajasthan sujas का, इसमें हम 13 फरवरी को जो राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और भारत कोकिला सरोजिनी नायडू की जयंती होती है उस दिन, और उसी के अवसर पर ये राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाने लगा। इसके बारे में बताया जाएगा। राजस्थान सरकार की जो लोक कल्याणकारी योजनाएँ हैं, इसके अलावा जो रिन्यूएबल एनर्जी में राजस्थान सरकार काम कर रही है, उन सभी के बारे में यहाँ पर बताया जाएगा। राज्य सरकार किन किन एरिया में नए काम कर रही है, तो घायलों को बिना डर और संकोच अस्पताल पहुंचाने का एक पुनीत कार्य सरकार ने शुरू किया है, मुख्यमंत्री चिरंजीवी जीवन रक्षा योजना। इसके अलावा कोरोना के टाइम में काम छोड़ चुकी महिलाओं को फिर संबल देने के लिए जागृति बैक टू वर्क योजना और घर बैठे विभिन्न IT आधारित उप-, सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए ई मित्र एट होम योजना जैसे नवाचारों की नव कोपलों के प्रबलन का अनवरत प्रयास कर रही है। तो ये कुछ सरकारी योजनाएं हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे और कुछ बेसिक चीजें हैं जिनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट जो आर्टिकल है इसमें बताया गया है कि राजस्थान सरकार जो है वो बापू की, मतलब महात्मा गांधी जी के जो सिद्धांत थे जिनकी वजह से हमारे इंडिया को, हमारे भारत को जो आज़ादी मिली, उनको हमारी जो युवा पीढ़ी है उनको पहुंचाने के लिए प्रयास कर रही है। अब इसमें क्या प्रयास किया जा रहा है, सबसे पहले तो ये बोला गया कि देखो देश में भाईचारा, प्रेम, सौहार्द और सामाजिक समरसता की भावना को अगर हमें मजबूत बनाए रखना है तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों तक जन जन तक पहुंचाना है और इसके लिए राज्य सरकार काम कर रही है। दुनिया में आतंकवाद, हिंसा, कट्टरता, परस्पर अविश्वास के माहौल में गांधी जी के सिद्धांत ही हमें ये राह दिखा सकते हैं कि किस तरीके से हमें भाईचारे और सौहार्द के साथ में रहना है। अब राजस्थान सरकार क्या कर रही है, इसमें सबसे पहले तो ये बोला गया है कि देखो पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह और श्रीमती सोनिया गांधी के प्रयासों से संयुक्त राष्ट्र ने प्रस्ताव पारित किया और बापू के जन्मदिवस को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। तो ये एक तरीके से जो कांग्रेस पार्टी है उसके क्या-क्या प्रोसीजर रहे हैं बापू के जो सिद्धांत हैं उनको युवा पीढ़ी तक पहुंचाने के लिए, उसके बारे में बताया गया है। अब राजस्थान सरकार ने क्या किया है, महात्मा गांधी की शिक्षाओं को आमजन तक पहुंचाने के लिए जयपुर में महात्मा गांधी संस्थान, गांधी दर्शन म्यूजियम बनाया जा रहा है। इसके अलावा महात्मा गांधी की शिक्षा को युवा आत्मसात करके गवर्नेंस तथा सामाजिक कार्यों में सही भूमिका निभा सके, इसीलिए काम किए जा रहे हैं। इसी उद्देश्य से Mahatma Gandhi institute of governance and social sciences की स्थापना की गई है और राजस्थान पहला प्रदेश है जहां पर शांति एवं अहिंसा निदेशालय की स्थापना की गई है। ओके, अब ये गांधी जी की 30 जनवरी को पुण्यतिथि आती है और उसको शहीद दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो अशोक गहलोत ने विश्व के गांधी विषय पर व्याख्यान व्याख्यान को संबोधित किया और झुंझुनू जिला कलेक्ट्रेट में महात्मा गांधी की जो प्रतिमा है उनका अनावरण किया। यहाँ पर ये बातें बता रखी हैं कि किस जगह पर कौन सी प्रतिमा का अनावरण किया गया। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो महात्मा गांधी दर्शन, महात्मा गांधी संस्थान और गांधी दर्शन म्यूजियम और ये इंस्टीट्यूट जो बनाया गया है और राजस्थान पहला प्रदेश बन गया है शांति एवं अहिंसा निदेशालय की स्थापना करने वाला, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। हम वो हर फैक्ट देखेंगे जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। अब ये सेकंड बात बताई है कि देश में रिन्यूएबल एनर्जी के लिए काम चल रहा है। अब देश की जो ऊर्जा जरूरतें हैं उनको पूरा करने में साथ देगा राजस्थान राज्य। हमारे राजस्थान राज्य में अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में तीन लाख करोड़ से अधिक के M U M O U sign हुए हैं। निवेश प्रोत्साहन की राज्य सरकार की नीतियों के परिणाम स्वरूप राज, राजस्थान सौर ऊर्जा के क्षेत्र में देश का अग्रणी राज्य बनकर उभरा है। रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में देश विदेश की जानी मानी कंपनियां और इन्वेस्टर प्रदेश में निवेश के लिए आ रहे हैं। हमारे राजस्थान को सोलर उपकरणों के मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में भी विकसित करने की दिशा में काम किया जा रहा है। यहाँ पर यह बताया गया है कि पिछले कुछ टाइम में ही तीन लाख पाँच हज़ार के एमओयू साइन हुए हैं और वो दिन जब ज़्यादा दूर नहीं है जब अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में जिस तरीके से हमारा देश आगे बढ़ रहा है उनकी सभी ज़रूरतों को पूरा करने में राजस्थान राज्य बड़ी भागीदारी निभाएगा। अब इसमें राजस्थान सरकार ने क्या-क्या काम किया, तो अक्षय ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने बीते तीन साल में कई नीतिगत पहल की है। ये सारी चीज़ें हैं जिनको आप आर एस मेंस में लिख सकते हो। क्वेश्चन ये आ जाए कि रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए राजस्थान सरकार ने क्या-क्या अपनी तरफ से काम किया है, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। राजस्थान सरकार ने क्या किया, रिन्यूएबल एनर्जी का हब बनाने के लिए सरकार ने नई सौर ऊर्जा नीति 2019, wind and hybrid energy policy जारी की। निवेशकों को अनुकूल माहौल प्रदान करने के लिए रिप्स 2019, वन स्टॉप शॉप प्रणाली, एमएसएमई एक्ट जैसे नीतिगत निर्णय लिए गए। राज्य में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की दिशा में आगे बढ़ते हुए निवेश की राह में बाधाओं को दूर किया गया है। तो ये सरकार ने काम किए हैं, इनको आप आंसर में लिख सकते हो। आरएएस मेंस में क्या होता है, दो नंबर के, पाँच नंबर के और दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस तरीके की राजस्थान सरकार का क्या क्या योगदान रहा है रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाने में, तो दो नंबर में, पाँच नंबर में पूछ ले। दस नंबर में अगर पूछा जाएगा तो फिर ये सारी जो पॉलिसी है इनके बारे में भी आपको कुछ स्टेटमेंट जो है यहाँ पर राइट डाउन करने होंगे। ओके, अब ये राजस्थान सरकार का यहाँ पर काम किया गया है। अब क्यों किया जा रहा है राजस्थान सरकार में इतना क्यों है सोलर ऊर्जा के ऊपर इतना फोकस क्यों किया जा रहा है? तो भाई राजस्थान में जो भूमि की पर्याप्त उपलब्धता है एक तो, ठीक है, और एक सौर ऊर्जा की भी पर्याप्त उपलब्धता है। हमारे इकोनॉमिक सर्वे को अगर आप पढ़ोगे राजस्थान को तो उसमें ये बताया जाता है कि लगभग 325 दिन तक, पूरे साल में 325 दिन तक राजस्थान में सूर्य जो है वो अपनी तेज गति के साथ में चमकता है, जिससे यहाँ पर सोलर एनर्जी के काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से विकसित होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेज हैं। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि प्रदेश में जितनी भी प्रेजेंट टाइम में सौर ऊर्जा उत्पादित हो रही है उसमें से 20% राज्य में से उत्पादित हो रही है। 10 गीगावाट क्षमता विकसित कर ली है राजस्थान ने। तो यहाँ पर 31 जनवरी 2022 तक की केंद्र सरकार के नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने अपने डाटा रिलीज किए हैं, जिसमें राजस्थान ने 10 गीगावाट से अधिक सोलर ऊर्जा क्षमता विकसित कर देश क्षेत्र के सोलर ऊर्जा क्षेत्र के दिग्गज कर्नाटक और गुजरात को पीछे छोड़ दिया है। और कुल राज्य देश में जित, जितना कुल प्रोडक्शन हो रहा है उसका 20% हिस्सेदारी राजस्थान राज्य की है। अब यहाँ पर वो फिर से यही बात बोली गई है कि राजस्थान की सौर ऊर्जा नीति, पवन और हाइब्रिड नीति जो जारी की गई उन्हीं का ये असर देखने को मिल रहा है। ओके, अब यहाँ पर जो प्रोडक्शन है देश में कुल उनचास गीगावाट क्षमता का प्रोडक्शन हो रहा है, जिसमें राजस्थान में 10.5 गीगावाट का। इसके बाद में यहाँ पर केंद्र सरकार ने जो अपने रिपोर्ट जारी की है उसमें बताया है कि 10,506 मेगावाट सौर ऊर्जा राजस्थान से, 7,536 मेगावाट कर्नाटका से, 6,309 मेगावाट गुजरात से और अब तक 3,000 मेगावाट से अधिक की क्षमता विकसित की जा चुकी है राजस्थान सरकार में। अब राजस्थान सरकार में टोटल 10,506 जो मेगावाट विकसित की जा रही है वो कहाँ कहाँ से हो रही है, तो इसमें से 9,542 मेगावाट क्षमता ग्राउंडेड माउंटेड से, ग्राउंड माउंटेड से छह हज़ार छह सौ, सॉरी, छह सौ अड़सठ मेगावाट रूफ टॉप से, दो सौ छियानवे मेगावाट सौर ऊर्जा ऑफ ग्रिड क्षेत्र से विकसित की गई है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, आपको ध्यान में रखने हैं। अब नेक्स्ट बात आती है स्पोर्ट्स को लेकर के। राजस्थान सरकार ने काम किया है कि जयपुर के चौक में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों के आयोजन में अब प्रदेश की जो दावेदारी है वो मजबूत हो जाएगी कि हमारे इंडिया में कोई भी बाहर की टीम आ रही है, क्रिकेट का मैच हो रहा है तो राजस्थान में होना जरूरी होगा, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में तीसरे नंबर का क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान में बन रहा है जयपुर के पास चौक एरिया में। ओके, अब यहाँ पर अहमदाबाद और मेलबर्न के बाद, मतलब पहले नंबर पर अहमदाबाद का स्टेडियम है और दूसरे नंबर पर मेलबर्न का, उसके बाद में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान में बनाया जा रहा है।
इसके लिए बताया गया है कि वर्तमान अध्यक्ष आरसीए के अध्यक्ष हैं श्री वैभव गहलोत और बीसीसीआई के सहयोग से काम किया जा रहा है। प्रदेश का क्रिकेट से नाता पुराना रहा है। 1931 में राजस्थान राजपूताना क्रिकेट संघ बना था और आज प्रदेश के सभी 33 जिलों में क्रिकेट संघ बने हुए हैं। ये चीज़ें हमें शो करती हैं कि राजस्थान में क्रिकेट के लिए कितना काम किया जा रहा है। अभी प्रेजेंट टाइम में राजस्थान में एसएमएस स्टेडियम जयपुर में, जोधपुर में बरकतुल्ला खां स्टेडियम, उदयपुर में भी स्टेडियम बन रहा है और जयपुर के पास चौक में अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का जो निर्माण जिस गति से किया जा रहा है उससे जल्द ही हमारे राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के चार क्रिकेट स्टेडियम हो जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब ऑफ राजस्थान बनाया जाएगा, जिसमें, जिससे लोकतंत्र और संवैधानिक मूल्यों को मजबूती मिलेगी। सेकंड यहाँ पर बात है कि राजभवन में संविधान पार्क बनाया जाएगा। इन संविधान पार्क में हमारे संविधान के जो 22 भाग हैं उनको अच्छे से यहाँ पर शो किया जाएगा। एक तरीके से संविधान के जो 22 भाग हैं वो यहाँ पर जीवंत होंगे। विधानसभा में संग्रहालय बनाया जाएगा जिसमें राज्य की 70 साल की जो उपलब्धियां हैं उनका लेखा जोखा रखा जाएगा और इसमें लोग हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में इसकी जानकारी को सुन सकेंगे। डिजिटल म्यूजियम यहाँ पर बनाने का काम किया जा रहा है। यहाँ पर राजस्थान सरकार काम कर रही है कि राजस्थान में पत्रकारिता के क्षेत्र में और विधि के क्षेत्र में जो विश्वविद्यालय बनाने का काम सरकार ने पिछले अपने कार्यकाल के दौरान स्टार्ट किया था, हरिदेव जोशी पत्रकारिता विश्वविद्यालय और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि विश्वविद्यालय स्थापित करने की जो पहल की थी उसी के लिए काम किया जा रहा है। यहाँ पर इस आर्टिकल में बोला गया है कि मुख्यमंत्री का यह मानना है कि देश को आज़ाद कराने में पत्रकारों की बड़ी भूमिका रही। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के साथ साथ प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जयनारायण व्यास, हरिदेव जोशी, जोधपुर के अचलेश्वर मामा जैसे स्वतंत्रता सेनानियों ने पत्रकार के रूप में सामाजिक चेतना जागृत की थी। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है वसंत ऋतु के बारे में कि वसंत ऋतु कितनी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो, प्रकृति का सर्वोत्तम ऋतु चक्र वसंत इस बात का प्रतीक है। भारत में ऋतु केवल भौगोलिक या स्थूल ही नहीं होती है, हृदय के मनोभाव, आंतरिक उल्लास, प्रकृति के साथ व्यक्ति के तादात्म्य को दर्शाती है। हमारे यहाँ ऋतु चक्र का आरंभ होता है चैत्र से और चैत्र और वैशाख दोनों ही वसंत के उल्लास मास हैं। ऋतुराज यानी ऋतुओं का राजा, जिसके सम्मान में पांच ऋतुओं ने अपने आठ आठ दिन ऋतुराज वसंत को समर्पित कर दिए। इसीलिए वसंत का आगमन चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की प्रथमा से आरंभ न होकर के माघ माह की पंचमी से होता है। मतलब वो जो कौन सी हम सेलिब्रेट करते हैं ना, सरस्वती माता को जो सेलिब्रेट करते हैं वसंत पंचमी, वसंत पंचमी से ही क्या हो जाता है, जो ऋतुराज जो है वसंत ऋतु का आगमन हो जाता है। अब बताया गया है कि इस ऋतु में क्या होते हैं, पेड़ पौधों पर नई नई कोपलें आती हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर शो की गई हैं। ओके, अब यहाँ पर लास्ट में ये बोला गया है, देखो नेक्स्ट आर्टिकल में ये बताया गया है, ये तो पहले ये बताया गया है कि शिव जी के ऊपर किस तरीके से जो कामदेव हैं उन्होंने अपनी यहाँ पर काम वासना फेंकने की कोशिश की, शिवजी उनसे क्रोधित हो गए। उसके बाद में जो काम को उन्होंने जिस तरीके से यहाँ देखिए उनके पांच टुकड़े कर दिए और ये जो पांच टुकड़े हैं वो चंपक वृक्ष, मालती, मोलश्री वृक्ष, पाटला, पांच गुल्म वाली चमेली के फूल मिले। बाद में शिव ने शांत होकर के क्रोध शांत किया और कामदेव को इस गुस्सा के लिए क्षमा भी कर दिया। और फिर वसंत के मौसम में वृक्ष फल फूल से लग जाते हैं, पुष्प खिलने लग जाते हैं। एक तरीके से ये बातें यहाँ पर बताई गई हैं। अब यहाँ पर ये बोला गया है कि देखो सनातन धर्म में ही जो वसंत ऋतु है इसको सेलिब्रेट नहीं किया जाता। जो हमारे सूफी संत हैं उनकी मज़ारों पर भी वसंत का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। अजमेर में सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती 1142 से 1233 उनका टाइम पीरियड रहा कि दरगाह में भी वसंत का उत्सव मनाया जाता है। यहाँ पर चौकी की कव्वाली पार्टी, दरगाह दीवान, नाजिम खादिम, अन्य श्रद्धालु दरगाह के निजाम द्वार पर इकट्ठे हो जाते हैं। कव्वाली पार्टी के एक व्यक्ति के हाथों में रंग बिरंगे फूलों का बड़ा गुलदस्ता होता है। कव्वाली पार्टी झूम झूम कर गाते हैं। ओके, तो ये इस तरीके का जो प्रोसीजर है वो जो भी हमारे सूफी संत हुए वहाँ पर भी होता है। अब ये सूफी संतों की मज़ार पर ये प्रोसीजर कब से स्टार्ट हुआ? तो वसंत उत्सव की परंपरा, सूफी संतों की दरगाह में वसंत उत्सव मनाने की जो परंपरा है वो हजरत अमीर खुसरो बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी के ज़माने से शुरू हुई। अमीर खुसरो हिंदी के आदि कवि अमीर खुसरो ने दिल्ली के तख्त पर गुलाम, खिलजी और तुगलक वंश के शासकों का उत्थान और पतन देखा था। इन शासकों के दरबार में अमीर खुसरो ने काफ़ी सम्मानजनक स्थान प्राप्त किया, लेकिन अमीर खुसरो के मन को शांति अपने गुरु महबूबे इलाही हजरत निजामुद्दीन औलिया के चरणों में बैठकर ही मिलती थी। निजामुद्दीन औलिया ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी के मुरीद थे। ये जो निजामुद्दीन औलिया थे वो अविवाहित थे। उन्होंने अपनी बहन के पुत्र इकलाब इकलाब इकबाल मियाँ को अपने पास में रख करके लालन पालन किया। सत्रह अठारह की उम्र आते आते इकबाल मियाँ की मृत्यु हो गई। ओके, इसके लिए ये अल्लाह को प्यारे हो गए। अब इस बात से निजामुद्दीन औलिया बहुत दुखी रहने लगे। अमीर खुसरो को इस बात का पता चला तो वो अपने गुरु ख्वाजा निजामुद्दीन मौलिया औलिया जो हैं उनसे उनका दुख दूर करने की सोचने लगे। एक बार वो किसी तालाब के पास में, मेहरौली के पास में, जंगल में एक तालाब के पास में बैठे हुए थे। अमीर खुसरो वहाँ उनसे मिलने जाते हैं। अपने गुरु के पाँव में गुलदस्ता, फूलों से भरा हुआ गुलदस्ता रखते हैं तो बोलते हैं कि ये क्या लेकर के आए हो? तब उन्होंने बोला कि मैं चाहता हूँ कि मेरे जो गुरु हैं उनको जो भी दुख है वो सब दूर हो सके। और इसके बाद में जो उनके गुरु हैं वो अपने शिष्य को गले लगा देते हैं और ऐसा बोलते हैं। तब से सूफी संतों की मज़ारों पर वसंत उत्सव मनाने की प्रक्रिया चल पड़ी। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है सरसों के बारे में कि देश में जितना भी उत्पादन होता है सरसों का, उसका 50 प्रतिशत उत्पादन राजस्थान से हो रहा है। ओके, सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने 1990 में गठित कार्यबल की सिफारिश के आधार पर राज्य कृषि विभाग राजस्थान सरकार के अनुकूलन प्रशिक्षण के सेवर भरतपुर में राई सरसों पर आधारभूत रणनीतिक और अनुप्रयुक्त अनुसंधान संचालित करने के लिए 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना की। ग्यारहवीं योजना 2007 से 2012 में इस केंद्र को सरसों अनुसंधान निदेशालय के रूप में उन्नत किया गया। यहाँ पर से दो किस्म बनाई गई है सरसों की, राधिका और ब्रजराज। क्वेश्चन इस तरीके से आएगा, राधिका और ब्रजराज क्या है? ओके, तो भरतपुर में यहाँ पर जो किस्म बनाई गई है, ये जो पांच किस्में हैं वो अलग-अलग जलवायु वाले राज्यों में आसानी से कम समय में बेहतर पैदावार देंगी। ओके, इसके अलावा खाद्य तेल की भी हमारे इंडिया की काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंसी है दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर, इसलिए तिलहनी फसलों को बढ़ाना, उसका उत्पादन बढ़ाना भी हमारे जो भी प्रशिक्षण केंद्र हैं उनकी प्राथमिकता है। अब यहाँ पर बताया गया है कहाँ से कितनी पैदावार होती है, लेकिन ये जो सरसों की पैदावार है इससे रोजगार बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि तेल मिल जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को डायरेक्ट रोजगार देती है। इसके अलावा ईंट भट्टों मर पावर सेक्टर में, औषधीय क्षेत्रों में भी इसका काफ़ी ज़्यादा उपयोग होता है सरसों के तेल का, सरसों का, इसलिए भी वहाँ भी लोगों को काफ़ी ज़्यादा रोजगार मिलता है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल है मूर गुफा। मूर गुफा में क्या है, यहाँ पर जो आर्टिकल है मूर गुफा, इसके बारे में बताया गया है कि अरावली पर्वतमाला, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला है जिसकी उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन युग में हुई थी, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब यहाँ पर माउंट आबू है, उसी पर्वतमाला की गोद में पर्यटक स्थल माउंट आबू बसा हुआ है। और यहाँ पर माउंट आबू में क्या क्या है, गुरु शिखर है, देलवाड़ा मंदिर है, नक्की झील है। इसके अलावा यहाँ पर एक दर्शनीय स्थल हो रहा है मूर गुफा। मूर गुफा में क्या है, देखो आ, इस गुफा के अंदर ब्रिटिश इंडियन आर्मी के major general Arthur Thomas Moore उस समय यहाँ के कमांडिंग ऑफिसर थे और उन्होंने अंग्रेजी भाषा में इस मूर गुफा में, इस गुफा में एक, एक तरीके से शिलालेख लिखा था और दो उन्नीस सौ दो में इस शिलालेख को लिखा गया था और 2006 में लगभग इस शिलालेख के बारे में पता चला। तो यहाँ पर सिर्फ ये बताया गया है कि भाई जब भी यहाँ जाओ तो ये जो मूर गुफा है इसको ज़रूर देख करके आना, बस ये बताना है। इससे आगे का जो नेक्स्ट पार्ट है सुजस का, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप यहाँ तक आए हो, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप हमारे स्टैटिक पार्ट के जो वीडियोज़ हैं उनको जा कर के भी देख सकते हो। अगर वो आपको अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ उनको आप शेयर कर सकते हो, व्यू कर सकते हो और जो भी आपके सजेशन है वो आप हमें सजेस्ट करते हो कि सजेस्ट कर सकते हो कि कौन-कौन से टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं, कौन-कौन से स्टैटिक पार्ट पर आपको वीडियो चाहिए, वो सब कुछ हम कोशिश करेंगे। आप हमारे Telegram channel के साथ में भी जुड़ सकते हो। Telegram channel का लिंक Volcano RAS academy Telegram channel है, उसके आप साथ में आप जुड़ सकते हो। वहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। Okay, thank you.